उत्तर प्रदेश के उपचुनाव से पहले एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। खबर ये है कि आजम खान को बड़ी जिम्मेदारी देने का मंच समाजवादी पार्टी बना रही है। उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव के लिए समाजवादी पार्टी ने अपने 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है। सपा की स्टार प्रचारक लिस्ट में वैसे तो कई नाम हैं, लेकिन इस लिस्ट में कई चौंकाने वाले नाम शामिल हैं। सपा द्वारा जारी की गई इस लिस्ट में सपा मुखिया अखिलेश यादव, सपा सांसद रामगोपाल यादव, सपा नेता शिवपाल यादव, सपा सांसद डिंपल यादव और आजम खान का नाम भी शामिल है। सपा द्वारा जारी की गई 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट में सबसे पहला सपा मुखिया अखिलेश यादव का नाम है। हालांकि इस लिस्ट में जेल में बंद आजम खान का नाम सभी को चौंका रहा है, क्योंकि अब देखना यह है कि आजम खान जेल में बंद हैं और वो किस प्रकार से समाजवादी पार्टी के लिए चुनाव प्रचार कर पाएंगे। अपने दर्शकों को बता दें, समाजवादी पार्टी प्रमुख akhilesh yadav ये बात पहले से कहते रहे हैं कि हम आजम खान साहब के साथ हैं और आजम खान जी के साथ हम हमेशा रहेंगे। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि समाजवादी पार्टी और आजम खान के बीच में जो तकरार है वो बहुत ज़्यादा इसलिए बढ़ गया था क्योंकि आजम खान से अलग अपनाकर रणनीति akhilesh yadav ने कई चुनावों में अपनी रणनीति बनाई थी। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि akhilesh yadav के साथ आजम खान के रिश्ते इसलिए भी खराब हो गए थे क्योंकि कभी भी आजम खान से मुलाकात करने akhilesh yadav जेल में नहीं गए थे। और तो और ये तक देखने को मिल रहा था कि आजम खान ने इस तरीके की बात भी akhilesh yadav के लिए की थी कि akhilesh yadav के साथ उन्होंने इतने लंबे समय तक पार्टी में काम किया, पार्टी के साथ रहे, लेकिन जिस तरीके से आजम खान के साथ हुआ ये ठीक नहीं है। और यही वजह है कि मुस्लिम वोट बैंक भी नाराज़ उनसे एक वक्त में हो गया था, लेकिन अब आजम खान का सहारा अखिलेश ले रहे हैं तो इसका फ़ायदा उन्हें कितना मिलेगा ये तो वक्त तय करेगा।